हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Twenty fourth of August 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। इस लेक्चर में हम लोग वेरियस सोर्सेज से news को कवर करते हैं, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी news को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट news डिस्कशन डिबेट्स आती हैं उनको कवर करते हैं, प्लस वेरियस मैगजीन्स जैसे कि ईपीडब्ल्यू, डाउन टू अर्थ के भी आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं। इन शॉर्ट गाइज, अगर आपने इस लेक्चर को पूरा एंड तक देखा तो आपको किसी भी सोर्स से Current Affairs को प्रिपेयर करने की आवश्यकता नहीं होने वाली है। एंड आप में से जो भी स्टूडेंट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना। प्रीलिम्स मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग news को कवर करते हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों में यहाँ पर news कवर की जाती है। एंड जिस प्रकार से सिविल सर्विसेज में पेपर 1 2 3 4 हम लोग को देखने को मिलता है, तो यहाँ पर उसी के अकॉर्डिंग हम लोग news को भी कवर करते हैं। तो आज पेपर 2 और पेपर 3 से रिलेटेड news आई है तो इनको हम लोग देखेंगे। And before that, current affairs by Kamlaksh Jha इस चैनल का नाम है, चेक कर लीजिएगा कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं। अगर नहीं किया है तो कर लीजिएगा और बेल आइकन पे भी हिट कीजिएगा। और फेसबुक पर भी आप जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं, प्लस अपना एक टेलीग्राम का चैनल भी है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम के चैनल का नाम current affairs by Kamlaksh Jha है और ये इसकी यूजर आईडी है झा अंडरस्कोर सर। ये अगर आप सर्च करेंगे तो आपको चैनल मिल जाएगा, जहां पर लेक्चर से रिलेटेड जितनी भी अपडेट्स होती हैं मैं वहां पर आपको एडवांस में प्रोवाइड करा देता हूँ। तो चलिए अब समय ना वेस्ट करते हुए फटाक से लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। तो पेपर 1 से रिलेटेड आज कोई news नहीं आई है, डायरेक्टली हम लोग पेपर 2 से रिलेटेड news को कवर कर रहे हैं। सो गाइस स्टार्ट करते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 से। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्वच्छ सर्वेक्षण, यानी कि सर्वे किया जाता है कि कौन सी कौन सी सिटीज कितनी साफ है कितनी नहीं है, और इस हिसाब से क्लीननेस के हिसाब से सिटीज को जो है वो रैंक किया जाता है। तो इसकी अभी रिसेंटली रिपोर्ट रिलीज हुई है। रिलीज किसने करी है तो मिनिस्ट्री का नाम याद होना चाहिए, Union Housing and Urban Affairs Ministry. Swachh Survekshan 2020 के अंदर 4242 सिटीज को कवर किया गया है, 62 कंटोनमेंट बोर्ड्स को कवर किया गया है, 92 गंगा टाउन्स को कवर किया गया है। 28 दिन में ये पूरा सर्वे कंप्लीट हो गया था। और मिनिस्ट्री जो है इसने इस बार जो रैंकिंग रिलीज करी है, ये ओवरऑल रैंकिंग रिलीज ना करने की बजाय इन्होंने सिटीज को पॉपुलेशन वाइज कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है और उसके अकॉर्डिंग जो है वो रैंक किया गया है। पहले जो है वो ओवरऑल रैंकिंग आ जाती थी, बट अब सिटीज जो है उनको पॉपुलेशन वाइज कैटेगरी में रखकर रैंकिंग ऑफर की गई है स्वच्छ सर्वेक्षण के अंदर, सर्वे के अंदर। तो ये टॉप 5 सिटीज हैं, इंदौर, सूरत, नवी मुंबई, विजयवाड़ा, अहमदाबाद। ये टॉप 5 सिटीज हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। इसके अलावा आगे की बात करें, इंदौर की परफॉर्मेंस टॉप नंबर 1 पर है। ओवरऑल के अंदर इंदौर सबसे क्लीनेस्ट सिटी बताई जा रही है। उसके बाद फिर सूरत और नवी मुंबई आ जाती है। छत्तीसगढ़ क्लीनेस्ट स्टेट बताई जा रही है, जिन स्टेट के अंदर 100 से ज्यादा अर्बन लोकल बॉडीज हम लोग को देखने को मिलती हैं, तो उसमें छत्तीसगढ़ जो है वो सबसे क्लीनेस्ट है।
अहमदाबाद जो है इंडिया के अंदर क्लीनेस्ट मेगा सिटी हम लोग को देखने को मिल रही है। New Delhi cleanest capital city, Chhattisgarh की अंबिकापुर क्लीनेस्ट स्मॉल सिटी, छोटी सिटी जो है, छोटे शहर जो है उनमें से सबसे क्लीन अंबिकापुर है। बेंगलुरु की बात करें तो बेंगलुरु को बेस्ट सेल्फ सस्टेनेबिलिटी अवार्ड जो है वो मिला है मेगा सिटी कैटेगरी में। झारखंड की बात करें तो ये क्लीनेस्ट स्टेट है। यहाँ पर 100 अर्बन लोकल बॉडी से भी कम के जो राज्य हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, तो उस कैटेगरी के अंदर झारखंड टॉप पे है। और क्लीनेस्ट कंटोनमेंट जालंधर हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसके आगे की चर्चा करें तो महाराष्ट्र के अंदर कराड़, तो ये जो है यहाँ पर 1 लाख से कम पॉपुलेशन है, तो उस कैटेगरी में ये सिटी आ गई है। और मैक्सिमम सिटीजन पार्टिसिपेशन किस सिटी के अंदर है? शाहजहांपुर के अंदर, यानी कि जहां पर सिटीजन जो है वो काफी पार्टिसिपेट करते हैं स्वच्छ रखने के लिए अपने शहर को, क्लीन रखने के लिए अपने शहर को। इसके अलावा यहाँ पर 40 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन जिस सिटी के अंदर है, मेगा सिटी, तो उसके बारे में हमने चर्चा करी थी, वो अहमदाबाद है। फास्टेस्ट मूविंग सिटी यानी कि क्लीननेस की तरफ दौड़ में आगे जो बढ़ रही है सिटी तेजी से, वो राजस्थान जोधपुर हम लोग को देखने को मिल रही है, जोधपुर सिटी, यानी कि बहुत सारे इनिशिएटिव उस सिटी के अंदर है क्लीननेस के लिए, यानी कि काफी काम चल रहा है क्लीननेस पर्पस के लिए, स्वच्छता के लिए। सेल्फ सस्टेनेबल सस्टेनेबल सिटी की अगर हम लोग बात करें जहां पर 10 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन है, तो वो राजकोट हम लोग को देखने को मिल रही है। मैसूरू कर्नाटका की अगर बात करें तो ये मीडियम साइज सिटी जो है जहां पर पॉपुलेशन 3 लाख से 10 लाख के बीच की होती है, तो उसमें ये मैसूरू हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। तो ये कुछ जानकारी आप लोग को इन जनरल पता होनी चाहिए रैंकिंग के बारे में। और अगर आपकी सिटी इसमें से अगर आपकी सिटी की जो रैंक आई होगी वो मुझे जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा कि अभी हमने जो पढ़ा उसमें अगर आप किसी सिटी में रहते हैं तो अपनी सिटी का नाम लिखकर बताइएगा और, और किस कैटेगरी में उनकी रैंकिंग है वो लिखकर बता दीजिएगा, ठीक है। या फिर इन जनरल इस, इस सर्वेक्षण के तहत जो आपकी सिटी, आप जिस शहर में रह रहे हैं तो उस शहर में क्या रैंक जो है वो मिली है आपके शहर को, उसके बारे में जरा बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में, क्योंकि आपके शहर के बारे में, आपकी स्टेट के बारे में आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए, पता होना चाहिए थोड़ा ज्यादा। स्वच्छ सर्वेक्षण की अगर बात करें गाइस तो 2016 में लॉन्च किया गया था ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण। ये बेसिकली मॉनिटर किया जाता है जो स्वच्छ भारत अभियान जो हमारा है उसकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर करने के पर्पस के लिए सर्वे होता है। ये चेक किया जाता है कि जो ये स्वच्छ भारत अभियान जो चला है क्या वो सही डायरेक्शन में चल रहा है कि नहीं चल रहा, क्या वहां पर अलग-अलग स्टेट्स के अंदर, अलग-अलग सिटीज के अंदर क्या इसको फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, इनिशिएटिव को बरकरार रखा जा रहा है, क्लीननेस की नहीं रखा जा रहा है। तो इसके लिए जो है ये सर्वेक्षण हम लोग को देखने को मिला। और मेन पर्पस क्या है, एक हेल्दी कंपटीशन सिटीज के बीच में जो है वो क्रिएट करना, कि सिटीज जो है वो कंपीट करें आपस में। जैसे कि आज एक सिटी की रैंक कम आई तो अगली बार वो और इनिशिएटिव जो है वो लॉन्च करें। जैसे कि आप जब डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बनोगे अपनी सिटी के, तो उस समय अगर आपकी सिटी की रैंक कम होती है तो फिर आप तुरंत जो है वो सर्वे को देख कर कि आपकी सिटी की रैंक कम है तो फिर आप अलग-अलग इनिशिएटिव जो है वो लागू करोगे अपनी सिटी में क्लीन करने के लिए अपनी सिटी को, जिससे कि अगले साल आपकी रैंक जो है वो काफी ऊपर आए, राइट।
आगे आप जो है वो बढ़ सको आगे, ठीक है। तो ये सर्वे किसके द्वारा कंडक्ट किया जाता है, तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, ये थोड़ा याद रखना प्रीलिम्स में आ सकता है। Quality council of India setup की गई थी 1997 में। ये हर फील्ड के अंदर क्वालिटी एश्योरेंस के पर्पस के लिए इसको सेटअप किया गया था, इंक्लूडिंग गवर्नेंस ऑल्सो, कि हर एक फील्ड जो है वहां पर क्वालिटी जो है चेक करने के पर्पस के लिए कि किस डायरेक्शन में काम हो रहा है, ग्रोथ हो रही है कि नहीं हो रही, डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा, तो इस पर्पस के लिए इसको जो है वो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया को जो है वो रखा गया था। ये बेसिकली क्वालिटी कि जैसे कि अभी जो स्वच्छ सर्वेक्षण जो है ये भी एक क्वालिटी है कि स्वच्छ भारत अभियान जो है, जो इनिशिएटिव जो है वो प्रोग्रेसिवली आगे बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा, कितनी क्वालिटी उसमें हम लोग को देखने को मिल रही है, यानी कि सिटीज जो है वो आगे बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही, राइट, स्वच्छता के मामले में, राइट। तो ये चीज जो है वो आप लोग को पता होनी चाहिए इसके बारे में। अब इस news में बात हो रही है Serological survey के बारे में, जिसको Sero survey भी कहा जाता है। तो इसके अंदर क्या होता है, ब्लड सैंपल्स कलेक्ट किए जाते हैं हर एक इंडिविजुअल के लिए। जैसे कि अभी कोरोना वायरस चल रहा है तो मास टेस्टिंग हो रही है, तो वैसे यही उसी पर्पस के लिए होता है। यहाँ पर टेस्टिंग, मास टेस्टिंग होती है, काफी सारे लोगों के सैंपल जो है, ब्लड सैंपल्स कलेक्ट किए जाते हैं, किस पर्पस के लिए, ये डिटरमाइन करने के लिए कि सामने वाले व्यक्ति को कोरोना वायरस है कि नहीं है, सामने वाला व्यक्ति जो है वो कोरोना वायरस से संक्रमित है कि नहीं है। इसके अलावा ये डिटेक्ट करने के लिए कि पास्ट में उसको कोरोना वायरस हुआ था कि नहीं हुआ था। इसके अलावा ये भी आइडेंटिफाई करने के लिए कि उसकी जो एंटीबॉडीज है क्या वो कोरोना वायरस के अगेंस्ट प्रोड्यूस हो रही है कि नहीं हो रही। तो ये जो तीन फैक्टर्स हैं इसके, उसको लेते हुए, इसको ध्यान में रखते हुए ये Serological survey कंडक्ट किया जाता है। क्वेश्चन अगर आ जाए Serological survey किससे रिलेटेड है, तो ये तीन फैक्टर्स जो है वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा लास्ट दो महीनों से ज्यादा हम लोग को देखने को मिला है कि ये जो Sero survey जो कंडक्ट किया जा रहा है अलग-अलग सिटीज के अंदर, जिसमें दिल्ली है, बेंगलुरु है, मुंबई है, पुणे है, और Sero survey के अंदर जो रिजल्ट्स आए हैं उनमें सजेस्ट ये किया गया है कि जो हम लोग सोच रहे हैं कि कोरोना वायरस की जो टेस्टिंग हो रही है और किस हिसाब से कोरोना वायरस फैल रहा है, तो वो सोच से परे है, यानी कि बहुत तेजी से वाइड स्प्रेड कोरोना वायरस का हम लोग को देखने को मिल रहा है। जितना हम लोग जो है वो वायरस का टेस्ट जो हम लोग कर रहे हैं, जो वायरस के टेस्ट जो दिखा रहे हैं, कंडक्ट करते आ रहे हैं, उससे कई गुना ज्यादा तेजी से कोरोना वायरस फैल रहा है। तो इसने ये अपनी एक रिपोर्ट में जो है वो बताया है। इसमें और भी कुछ चर्चा करें कि इसकी और रिपोर्ट्स में क्या-क्या चीजें सामने आई, जैसे कि पुणे, पुणे के अंदर जो सिटी की जो पॉपुलेशन है वो 4 मिलियन हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि आप कह सकते हो 40 लाख इस पुणे की सिटी की पॉपुलेशन है। बताया जा रहा है कि 40 लाख में से 20 लाख लोग कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हो गए, इक्यावन परसेंट से ज्यादा, यानी कि 20 लाख से भी ज्यादा ही लोग जो है वो, अ, इन्फेक्ट हो गए हैं। उनके अंदर एंटीबॉडीज का प्रेजेंस हम लोग को देखने को मिल रहा है जो कि कोरोना वायरस से स्पेसिफिक है, यानी कि ये बताया जा रहा है कि काफी सारे लोग ऑलरेडी इन्फेक्ट हो चुके हैं जिनको आज भी पता नहीं है, क्योंकि कोरोना वायरस जो है वो एक एसिम्टोमेटिक, अ, वायरस हम लोग को देखने को मिलता है, उसके सिम्टम्स इतनी जल्दी नहीं आते। उसका जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है, हमने अब चर्चा भी करी थी, 11 से लेकर 14 दिन का, एग्जैक्टली 11-12 दिन के बीच में हम लोग को देखने को मिलता है उसका इंक्यूबेशन पीरियड है, कि उतने समय पर जो है वो उसके सिम्टम्स डिटेक्ट होने सामने आने लगते हैं, राइट, पता लगने लगता है कि सामने वाले व्यक्ति को कोरोना है कि नहीं है। बट जिस समय उसके सिम्टम नहीं आ रहे होते, जिस समय वो व्यक्ति एसिम्टोमेटिक कोरोना वायरस डिजीज को लेकर अपने साथ चल रहा होता है तो उस समय वो काफी सारे लोगों को ऑलरेडी इन्फेक्ट कर चुका होता है। तो इस बात की चिंता, इस बात का कंसर्न जो है वो ये रिपोर्ट बताएगी। तो इसके बारे में एक जनरल चीज मैंने आपको अभी बताई, आगे चल के थ्योरी में भी देखते रहेंगे। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में बताया जा रहा है कि जो एक्चुअल स्प्रेड है ये डिजीज का वो 40 गुना ज्यादा है। एक्चुअल स्प्रेड 40 टाइम ज्यादा है जो कंफर्म केसेस आज की रेट में हम लोग देख रहे हैं उससे। तो आप सोच सकते हो कितनी गंभीर तरीके से प्रॉब्लम जो है वो बढ़ती जा रही है। और ये दूसरा सर्वे है, इससे पहले भी एक सर्वे जो है वो हो चुका है। तो ये सेकंड सर्वे हम लोग को देखने को मिल रहा है जिसमें 29% दिल्ली के अंदर एंटीबॉडी जो है वो डेवलप कर रही है लोगों की बॉडी कोरोना वायरस की। यानी कि लोगों की, लोगों को पता नहीं है उनको कोरोना वायरस हुआ है कि नहीं है, बट जब टेस्ट सैंपल सामने आए तो उसमें पता लगा कि उनकी बॉडी के अंदर से एंटीबॉडी जो है वो एक्टिव हो गई है, जो कोरोना वायरस के अगेंस्ट जो है वो काम कर रही है। क्योंकि यही तो होता है एंटी एंटीबॉडीज का टेस्ट क्या होता है, एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज पता है ना आप लोगों को, मैं पहले पढ़ा चुका हूँ आपको एंटीबॉडीज के बारे में भी। तो हमारी बॉडी के अंदर कोई भी इन्फेक्शन आता है, कोई भी एक्सटर्नल फॉरेन ऑब्जेक्ट हमारी बॉडी के अंदर एंटर होता है, तो उसको मारने के लिए, उसको खत्म करने के लिए जो डिफेंसिव मैकेनिज्म जो हमारी बॉडी में होता है वो एंटीबॉडीज कहलाता है। इजी तरीके से समझो, हमारी बॉडी का प्रोटेक्टर, जो एक्सटर्नल जो भी इन्फेक्शन होता है वो जैसे ही हमारी बॉडी में आते हैं तो उससे प्रोटेक्ट करने के लिए वो डिफेंसिव मैकेनिज्म हमारी बॉडी की, वो तुरंत जैसे ही एक्सटर्नल कुछ आया हमारी बॉडी में वो एंटीबॉडीज एक्टिव हो जाती हैं और वो जो एक्सटर्नल चीज होती है उस पर अटैक करने लगती है। ये कई बार मैं आपको बता भी चुका हूँ। तो ऐसा ही देखने को मिला दूसरे सर्वे के अंदर कि दिल्ली के अंदर 29% लोगों में एंटीबॉडीज जो है वो एक्टिव है, जो कि कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जो है वो जनरेट हुई है। तो कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि काफी सारे लोग जो है वो कोरोना वायरस से संक्रमित पीड़ित जो है वो हम लोग को देखने को मिल रहा है। मुंबई के अंदर 40% सैंपल जो सामने आए वो इन्फेक्टेड नजर आए, ये चीज बताई गई। यानी कि जो सैंपल्स मिले 40% उसमें से जो है, यानी कि मान के चलो 100 लोग के सैंपल है, 100 में से 40 लोग जो है वो इन्फेक्टेड बताया जा रहा है मुंबई के अंदर। तो ये रिपोर्ट जो है वो कह रही है। तो यहाँ पर एक चीज जो है वो गलत मत लेना, रिलेट मत करना टेस्ट से, कि यहाँ पर ये टेस्टिंग नहीं हो रही है, ये जनरल सैंपल्स कलेक्ट किए जा रहे हैं पब्लिक से। लोग बाग कोरोना वायरस का टेस्ट कब करा रहे हैं? जब उनको बुखार लग रहा है, जब उनको जो है वो सांस लेने में तकलीफ हो रही है, जब उनकी हालत बिगड़ रही है, तब वो हॉस्पिटल जा रहे हैं, तब डॉक्टर उनका कोरोना वायरस का टेस्ट कर रहे हैं, राइट। तो ये उस कंडीशन में हो रहा है। बट काफी सारे लोग स्वस्थ हैं, अपने आप में हेल्दी फील कर रहे हैं, बट फिर भी उनकी बॉडी में वायरस है। और ऐसे लोगों का जब सैंपल कलेक्ट किया गया, जैसे कि मुंबई की जो अभी अपने चर्चा करी, तो मुंबई में ऐसे लोगों का जो सैंपल कलेक्ट किया गया उनमें से 40% सैंपल जो है वो इन्फेक्टेड पाए गए कि उनको कोरोना वायरस है। यानी कि लोगों को पता ही नहीं है, लोग अपने साथ डिजीज कैरी करके दूसरों लोगों को इन्फेक्ट कर रहे हैं, ये डिजीज को स्प्रेड कर रहे हैं, क्योंकि उनमें एसिम्टोमेटिक हम लोग को ये देखने को मिल रहा है, यानी कि उन, उनकी बॉडी में कोई सिम्टम्स नहीं है और बट डिजीज है, वायरस है, बट सिम्टम नहीं है। तो क्या हो रहा है, जिससे भी वो मिल रहे हैं उ-, उन, उनमें ये वायरस स्प्रेड कर रहे हैं। तो यही तो गंभीर प्रॉब्लम है इस बीमारी की, जिसके बारे में कई बार न जाने हम लोग चर्चा कर चुके हैं। फिर से ये news में आई तो फिर से देख रहे हैं एक बार। और इसमें ये पाया गया कि जैसे 100 लोग को की जो है वो ओवरऑल टेस्टिंग हुई, तो 100 में से 80 लोग जो हैं।
वो एसिम्टोमेटिक यानी उनके सिम्टम्स ही नहीं दिख रहे, 20 लोग के ही सिम्टम्स सामने आए। वही इंक्यूबेशन पीरियड जो हमने चर्चा करी भी है इसके बारे में कि इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड जो है वो 11 से 12 दिन के बीच का हम लोग को देखने को मिलता है, तो इसलिए डिफिकल्ट सिचुएशन होती है कि ये वायरस जो है वो तेजी से फैलता है। इसके अलावा हमारी कंट्री के अंदर पर्याप्त टेस्टिंग नहीं हो रही जितनी होनी चाहिए। एग्जैक्टली स्टार्टिंग में कुछ 100 लोगों की टेस्टिंग करते थे हम लोग, बट आज की रेट में 8 लाख से ज्यादा लोगों की टेस्टिंग भी कर रहे हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह भी अपग्रेड किया जा रहा है, बट फिर भी जो है हम लोग को बहुत सारी हमारी जो पॉपुलेशन है वो छूट रही है जिनको कोरोना वायरस है और जो एसिम्टोमेटिक है, जिनके अंदर सिम्टम्स नहीं है। तो इसलिए हम लोग को और भी ज्यादा जो है वो रैपिड टेस्टिंग करने की आवश्यकता है और साइंटिस्ट ने इसी चीज को लेकर चेतावनी दी है। इनका कहना यह है कि Serological survey इसलिए डिजाइन नहीं किया गया है कि वो एंटीबॉडीज जो है वो न्यूट्रलाइजिंग है या प्रोटेक्टिव है उसको डिटेक्ट कर सके। ये जनरल जो है वो एंटीबॉडीज को डिटेक्ट करता है कि हाँ एक व्यक्ति की बॉडी में एंटीबॉडीज हैं, यानी कि जो वायरस से लड़ रही हैं, बट ये साबित नहीं कर सकता Serological survey कि वो व्यक्ति जो है उसको कुछ होगा नहीं, क्योंकि एंटीबॉडीज का काम क्या होता है? लड़ना कोरोना वायरस से, जो अभी अपने चर्चा करी, वायरस से लड़ना, बट किस हद तक? अब लोग मर क्यों रहे हैं, लोगों की डेथ क्यों हो रही है? क्योंकि उनकी बॉडी जो है वो झेल नहीं पा रही उस वायरस को। सभी की बॉडी में एंटी एंटीबॉडीज जो है वो होते हैं सभी की बॉडी में, लड़ने के लिए डिफेंसिव मैकेनिज्म होता है, बट उस एंटीबॉडीज की क्षमता कितनी है, उनका इम्यून सिस्टम कितना स्ट्रांग है, ये पर्सन टू पर्सन जो है वो वेरी करता है, अलग अलग हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। समझ रहे हो? इस बात को समझना ये इंपॉर्टेंट चीज समझने वाली। ये भी बताया गया कि हर एंटीबॉडीज जो होती है वो प्रोटेक्टिव नहीं होती है सभी की, क्योंकि देखो ये टेस्ट क्या कर रहा है, इस टेस्ट का काम क्या है, ये पता लगाना कि सामने वाले व्यक्ति की एंटीबॉडीज एक्टिव है कि नहीं है। और अगर सामने वाले की व्यक्ति की एंटीबॉडीज एक्टिव है तो उसका मतलब ये नहीं कि सामने वाले व्यक्ति जो है वो बच जाएगा, राइट, यानी कि उसकी एंटीबॉडीज जो है वो मार रही है वायरस को, वो सेफ हो जाएगा, वो इम्यून हो जाएगा। नहीं, हर एक इंसान की एंटीबॉडी जो होती है, हर एक इंसान का इम्यून सिस्टम जो होता है वो वेरी होता है, अलग अलग हम लोग को देखने को मिलता है पर्सन टू पर्सन, राइट। और इसमें बताया जाता है कि सिर्फ न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज या फिर प्रोटेक्टिव एंटीबॉडीज जो होती हैं वो ही एक पर्सन को इम्यून बनाती है इस डिजीज से, बट सभी लोगों के पास जो है वो ये वाली प्रोटेक्टिव एंटीबॉडीज जो है वो नहीं है, राइट। इसके अलावा साइंटिस्ट का ये भी कहना है कि अभी तक ये नहीं पता कि इन्फेक्शन का लेवल कितना हद तक जो है वो फैल गया है पॉपुलेशन में, जिससे कि हम लोग हर्ड इम्यूनिटी जो है वो क्रिएट कर सके या फिर हर्ड इम्यूनिटी का रोल जो है वो सामने नजर आए। अब हर्ड इम्यूनिटी क्या होती है तो अपन ने पहले पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, बट फिर भी मैं जो नए स्टूडेंट्स होंगे उनको एक्सप्लेन कर देता हूँ बहुत ईजी तरीके से हर्ड इम्यूनिटी होती क्या है। तो ये डायग्राम को आप देखो, ये डायग्राम को देख के क्या पता लग रहा है, रेड वाले जो है वो कोरोना वायरस पॉजिटिव पेशेंट्स हैं, ठीक है, और ये है यहाँ पर ये वैक्सीन लिखी हुई है, बट इसको हटाओ, आप ये मान के चलो कि ये व्यक्ति जो है उसका इम्यून सिस्टम काफी अच्छा है, इसका इम्यून सिस्टम काफी अच्छा है, तो जिनका इम्यून सिस्टम अच्छा होगा उनकी एंटीबॉडीज काफी अच्छी होंगी और उनको ये वायरस कुछ नहीं कर पाएगा। जैसे कि मेरा एक फ्रेंड है, आईपीएस है, वो जो है वो डेप्यूटी एसपी है इंदौर के अंदर, तो उसको जो है वो कोरोना वायरस हुआ था और वो जो है वो सही हो गया, ठीक हो गया अभी। तो उस, उसका इम्यून सिस्टम क्या है, स्ट्रांग है। और ऐसे ही एक आईएएस ऑफिसर भी है रचित राज करके, उनको भी कुछ समय पहले अभी हुआ था, तो वो भी जो है वो ठीक हो गए। तो ऐसे काफी सारे लोग हैं जिनको हुआ था वायरस, ये इन्फेक्ट हुए थे और वो ठीक हो गए। आप लोग सभी जानते हैं इसके बारे में। अब वो ठीक हुए मतलब क्या, उनकी एंटीबॉडीज स्ट्रांग है, उनका इम्यून सिस्टम बेहतरीन है। अब ये वाले लोग मान के चलो कि ये जो लोग हैं वो कौन है, जिनकी एंटीबॉडी अच्छी है, जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है। तो इन लोग क्या करते हैं, एक वॉल क्रिएट करके रख देते हैं, एक चेन क्रिएट कर देते हैं, जैसे कि अगर ये कोरोना वायरस इन्फेक्टेड पर्सन है, अगर ये इनके कॉन्टेक्ट में आएगा तो इनसे जो है ये डिजीज आगे नहीं फैलेगी, राइट, दूसरों को नहीं फैलेगी। और ये लोग जो बीच में आपको दिखाई दे रहे हैं ये प्रोटेक्ट हो जाएंगे, यानी कि इनको कुछ नहीं होगा, कोरोना वायरस का इन्फेक्शन जो है वो इनको नहीं होने वाला, क्योंकि ये अनप्रोटेक्टेड है। और अब ये अनप्रोटेक्टेड व्यक्ति है, इसके आजू बाजू पूरी जगह अगर प्रोटेक्टेड व्यक्तियों की अगर चेन लगा दी जाए, बना दी जाए, एक वॉल क्रिएट कर दी जाए, तो ऑब्वियस ही बात है कि कोरोना वायरस जो है वो इस वॉल से वापस चला जाएगा, अंदर नहीं एंटर हो पाएगा। तो ये वही बात है कि ये जो बैरियर्स हैं ये ऐसे लोग क्रिएट कर सकते हैं, इसको हम लोग हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं, राइट। बट अभी साइंटिस्ट जो है ये क्लेम नहीं कर सकते या उस चीज को डिसाइड नहीं कर सकते ये कहकर कि हमारी कंट्री आज की रेट में हर्ड इम्यूनिटी जो है उसकी पोजीशन पर आ गई है, बट नहीं आई है। साइंटिस्ट का ये भी कहना है कि उनको पता ही नहीं है कि अभी तक क्या इन्फेक्शन का लेवल कितना पहुंच गया कि हम लोग हर्ड इम्यूनिटी को क्रिएट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, राइट। तो ये सिनेरियो है और ये चीज है जिसके बारे में जनरल आपको आइडिया होना चाहिए। और आज की रेट में क्या करना है, आज की रेट में ज्यादा से ज्यादा टेस्टिंग हम लोग को कंडक्ट करनी है। एकलौता टेस्टिंग ही ऐसा मेथड है जिसके थ्रू हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं पर्सन को कि सामने वाले को कोरोना हुआ है कि नहीं हुआ है, और उसको आइसोलेट कर सकते हैं। जितनी ज्यादा टेस्टिंग होगी उतना जल्दी है हम लोग पर्सन को डिटेक्ट करके आइसोलेट कर पाएंगे, जिससे कि वो व्यक्ति दूसरों को ये डिजीज स्प्रेड ना कर सके और टाइमली उसको आइसोलेट कर सके। तो ये सिनेरियो है। तो ये एक रिपोर्ट जो सामने आई, जो हम लोग को सर्वे में देखने को मिली, Sero survey में, Serological survey में, तो ये पूरी कहानी थी जिसके बारे में आपको एक चीज पता होनी चाहिए, आइडिया होना चाहिए। UAE, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, इसने अभी रिसेंटली, इसका एक हमने बात भी करी थी इस बारक न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में, आपको याद आ रहा है, इसके बारे में हमने बात करी थी, बारक न्यूक्लियर पावर प्लांट। तो इसने क्या किया, अपने पावर प्लांट को नेशनल ग्रिड से कनेक्ट कर दिया, यानी कि अब इसका पावर प्लांट जो होगा वो UAE के अंदर 25% इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा, यानी कि जितनी इलेक्ट्रिसिटी UAE के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है, जितना पावर पूरे UAE में देखने को मिलता है, उसका 25% पावर इस न्यूक्लियर पावर प्लांट से जो है वो जनरेट होकर आएगा। तो ये बेहतरीन चीज है UAE के अंदर, और ये पहली अरब कंट्री हम लोग को ऐसी देखने को मिल रही है जहां पर इसका जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो उस, उसकी सिटी को पावर प्रोवाइड करा रहा है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करा रहा है, राइट। तो ये चीज सामने आई है। और UAE के पास भरपूर मात्रा में तेल और गैस तो है ही है, गैस और तेल का भंडार है, कुएं हैं उसके पास।
और अभी एट प्रेजेंट ये क्लीन और ऑल्टरनेटिव जैसे कि सोलार एनर्जी वगैरह, इस पर बहुत पैसा जो है वो लगा रहा है। और इसके अलावा सऊदी अरेबिया जो वर्ल्ड की टॉप ऑयल एक्सपोर्टर कंट्री है, तो ये प्लान कर रही है कि 16 न्यूक्लियर रिएक्टर्स तक ये क्रिएट करेगी इसी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन पर्पस के लिए, राइट। और बारक के बारे में तो हमने पहले डिस्कस भी किया था, आपको मैप भी दिखाया था, मेरे ख्याल से इसी महीने पे अगस्त में ही हमने इसके बारे में डिस्कस किया था। ये फोटो याद आ रही है? तो इसके बारे में हमने बात करी थी, चर्चा करी थी। तो ये देखो आप, ये UAE आपको दिखाई दे रहा है, ओमान ये कंट्री, सऊदी अरेबिया ये साइड में कंट्री देखने को मिल रही है। और अभी UAE ने इसराइल के साथ भी डील करी थी, याद आ रहा है? तो ये वाली कंट्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, news में लगातार आ रही है, तो इसके आसपास की लोकेशन भी आपको एग्जैक्टली पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर है बरक न्यूक्लियर पावर प्लांट इनका। इससे रिलेटेड मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते के टेस्ट सीरीज जो थी, यानी कि वीकली टेस्ट, सॉरी पिछले हफ्ते के वीकली टेस्ट थे, उसमें मैंने आपसे क्वेश्चन भी जो है वो रखा था, पूछा था इसके बारे में। तो बारक ने कोरियन इलेक्ट्रिक पावर कॉर्पोरेशन के साथ मिलकर जो है ये काम कर रहे हैं, इन्हीं की वजह से ये, ये न्यूक्लियर जो ये पावर रिएक्टर प्लांट जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये जो है वो UAE में स्टैब्लिश हुआ है, बिल्डअप हुआ है, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड, जिसके बारे में एक जनरल आइडिया होना चाहिए। अब यहाँ बात हो रही है नमथ बसई प्रोग्राम के बारे में। तो देखो केरला गवर्नमेंट का एक ये यूनिक प्रोग्राम है जिसके तहत जो ट्राइबल बच्चे हैं उनको उनकी मदर टंग लैंग्वेज में पढ़ाया जा रहा है। इसको इंप्लीमेंट किया है समग्र शिक्षा केरला के द्वारा। यहाँ पर 50 लैपटॉप्स बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। यहाँ पर प्री रिकॉर्डेड क्लासेस जो है यूट्यूब चैनल के थ्रू उनको ऑफर की जा रही है। तो ये है Namath Basai प्रोग्राम, जिसके बारे में याद आना, पता होना चाहिए आपको कि केरला का ये प्रोग्राम है। ट्राइबल बच्चों को उनकी मदर लैंग्वेज में जो है वो पढ़ाया जा रहा है, बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस जो है वो दी जा रही है, हंड्रेड्स ऑफ ट्राइबल चिल्ड्रन जो है वो उसका लाभ उठा पा रहे हैं और यूट्यूब चैनल के माध्यम के थ्रू इनको पढ़ाया जा रहा है उनकी मदर टंग लैंग्वेज में। करें टर्की और ग्रीस की यहाँ पर बात हो रही है। कुछ हफ्तों से टर्की और ग्रीस के बीच में काफी ज्यादा टेंशन चल रही है और टेंशन जो है वो है गैस रिजर्व को लेकर। ये जो ईस्ट मेडिटेरेनियन सी का जो रीजन है, जो एरिया है, वहां पर गैस जो है उसके रिजर्व डिस्कवर हुए हैं, अभी खोज हुई है गैस की। और जब गैस की खोज होती है, तेल की खोज होती है, तो आप समझ सकते हो कि हर एक कंट्री उस पर क्लेम करना चाहती है, क्योंकि उससे मिलता है पैसा, उससे एक कंट्री जो है उसकी इकोनॉमी स्ट्रेंथन होती है, स्ट्रांग होती है। तो वैसे ही कुछ हुआ, दोनों कंट्री आपस में झड़प गई और दोनों कंट्री के पास्ट रिलेशन भी जो है वो उतने अच्छे नहीं है, फ्रेंडली नहीं है। दोनों कंट्री समय समय पर लड़ती रहती हैं, नेबरिंग कंट्री एक दूसरे के आमने सामने देखने को मिलती है। जैसे कि आप देखो ये ग्रीस ये आपको दिखाई दे रही है, इसके जस्ट सामने जो है वो आपको टर्की दिखाई देगी। तो दोनों जो है वो झड़पते हैं टेरिटरी को लेकर। और इसी बीच फ्रांस ने अपनी मिलिट्री जो है वो यहाँ पर तैनात कर दी है इस रीजन पर, क्योंकि फ्रांस यूरोप के अंदर एक स्ट्रॉन्ग पावर के तौर पर हम लोग को देखने को मिलती है। तो और उसका जिम्मा भी है कि मेडिटेरेनियन पर जो भी कुछ भी एक्टिविटी होती है, हरकत होती है, तो वो उस एक्टिविटी को जो है वो सॉल्व करने पर काम करे।
तो इसने ग्रीस को सपोर्ट करते हुए वहां पर अपनी मिलिट्री जो है वो तैनात कर दी कि किसी भी प्रकार की टेंशन जो है वो यहाँ पर ना हो। और यूरोपियन यूनियन और उनके अलाइज ने वेस्ट एशिया और नॉर्थ अफ्रीका में एक प्लान जो है वो बनाया था, जिसके तहत ये गैस पाइपलाइन जो है वो बिल्डअप करेंगे, जो कि कनेक्ट करेगी यूरोप को मेडिटेरेनियन सी से। और ये गैस ट्रांसपोर्ट के पर्पस के लिए पाइपलाइन जो है वो बनाने का एक एग्रीमेंट हम लोग को देखने को मिला था। और गैस अगर ट्रांसपोर्ट होती है, यूरोप पहुंचती है मेडिटेरेनियन सी से, तो यूरोप की जो डिपेंडेंसी है रशिया के ऊपर वो रिड्यूस हो जाएगी, कम हो जाएगी। और इस एग्रीमेंट जब ये हुआ था पूरा, तो इसमें टर्की जो है उसको इन्वॉल्व नहीं किया गया। और इसी को लेकर टर्की ने जो है वो यूरोपियन यूनियन पाइपलाइन प्रोजेक्ट को चैलेंज किया कि ये गलत है और इसको जो है वो हटाओ, बंद करो, या फिर मुझे शामिल करो, मुझे भी इसमें शेयर मिलना चाहिए। तो इस चीज को लेकर जो है वो यूरोपियन यूनियन ने टर्की के साथ जो है वो किसी प्रकार की बातचीत नहीं करी और टर्की ने एक एग्रीमेंट कर लिया लीबिया के साथ। लीबिया आप देखोगे कंट्री को तो ये टर्की ये आपको दिख रही है, इसके सदन में आपको लीबिया दिखाई देगी। तो टर्की के सदर्न शोर से लेकर लीबिया के नदर्न शोर में इन्होंने टारगेट किया कि ये जो है वो कनेक्ट करेंगे और यहाँ पर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है वो बना देंगे, राइट, जिससे कि ये जितना भी ट्रेड होता है, ट्रांसपोर्ट होता है किसी भी चीज का लीबिया और टर्की के बीच में, तो वो इसी रूट के थ्रू जो है वो करेंगे। तो जब टर्की ने लीबिया के साथ एक एग्रीमेंट किया एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का, तब ग्रीस ने क्लेम कर दिया कि इसका जो टर्की का जोन जो है ये उल्लंघन कर रहा है मैरीटाइम सॉवरेनिटी को, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर इजिप्ट और ग्रीस के बीच में एक एग्रीमेंट है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का हम लोग को देखने को मिलता है। और इसको मैं अगर आपको मैप में दिखाऊं तो आप और बेटर तरीके से चीजों को क्लियर कर पाओगे। तो देखो आप ये वाली फोटो देखो, आप ये वाला जो पूरी टेरिटरी आपको दिखाई दे रही है ग्रीस की दिखाई दे रही है, इस, इसमें भी आप देखोगे तो आपको ये जो है वो ग्रीस का दिखाई दे रहा है और ये जो लगा हुआ जो है वो इजिप्ट का आपको दिखाई दे रहा है इसके नीचे। तो आप इस वाली फोटो में देखोगे आप तो ये कहाँ पर हो रहा है, ये, ये ऑलरेडी पहले से है, उसके ऊपर जो है वो लीबिया और इजिप्ट का ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बन गया है। इसको लेकर ये क्लेम किया ग्रीस ने कि यार ये इसने गलत किया है टर्की ने। और इसी के साथ टर्की ने फिर रिएक्शन में क्या किया, टर्की ने अपने एक सर्वे शिप भेज दिया यहां पर इस आइलैंड पर, कैस्टी लोरोजियो आइलैंड पर अपना एक सर्वे शिप भेज दिया। तो सर्वे शिप यानी कि सर्वे करने के लिए कहां कहां पर तेल के कुएं, गैस के कुएं, इस पर्पस के लिए। और इसको लेकर फिर दोनों के बीच में आग जो है वो हो गई, बढ़ गई, और दोनों के बीच में टेंशन जो है वो आ गए, दोनों की नेवल फोर्स, मिलिट्री फोर्स जो है वो आमने सामने हम लोग को देखने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर टर्की जो है वो पूरी तरह से गलत जो है वो बताया जा रहा है। और पिछले 40 सालों की भी अगर हम लोग बात करें ग्रीस और टर्की के बीच पे एटलीस्ट 3 बार वॉर हो चुके हैं, जंग छिड़ चुकी है 3 बार मात्र 40 सालों के पीरियड में। और दोनों ही जो है वो हाइड्रोकार्बन रिसोर्स के ऊपर अपना क्लेम कर रहे हैं कि दोनों ही जो है वो फोकस करें, क्योंकि देखो ऑब्वियस ही बात है कि मैंने आपको समझाया कि तेल और गैस जो होता है इससे मिलता है पैसा, और जहां पर भी ये होता है जब निकलता है तो दोनों कंट्री एकदम से झड़पने की कोशिश करती हैं कि दोनों को ही चाहिए, राइट। और आज की डेट में फ्रांस जो है वो यूरोपियन यूनियन का मोस्ट पावरफुल मिलिट्री फोर्स हम लोग को देखने को मिलता है, जो कि ग्रीस के पीछे है, ग्रीस का सपोर्ट कर रहा है, स-, सिप्रस का सपोर्ट कर रहा है। और जो ग्रीस, सिप्रस, इटली और फ्रांस जैसी ये कंट्री जो हम लोग को देखने को मिलती है, और इस इनको सपोर्ट ऑलरेडी UAE, इजराइल, इजिप्ट जैसी कंट्री का ऑलरेडी है, पहले से है। और टर्की जो है वो इस रीजन पर अकेली हम लोग को देखने को मिल रही है, बट हाँ एक मेडिटेरेनियन रीजन पर एक पावरफुल कंट्री की तरह ये, अ, जो है वो लड़ रही है यहाँ पर, एक तरह से अगर कहा जाए तो एक पावर की तरह ही हम लोग को देखने को मिल रही है। बट फिर भी यहाँ पर इस क्षेत्र पर जो ये टर्की का क्लेम है ओवरऑल, ये वाकई में गलत है, ये जानबूझकर ये टर्की की हरकतें इस प्रकार की हम लोग को देखने को मिल रही है। तो देखो इसमें ज्यादा चीजें डिटेल में नहीं पूछी जाएंगी, सिर्फ बेसिक एक आपको ये पूरी स्टोरी का एक आइडिया होना चाहिए बस, ठीक है। और पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। नाउ हम लोग पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी इंडिकेटर्स 2018 की एक रिपोर्ट सामने आई और ये समय समय पर ये अपनी रिपोर्ट जो है वो पब्लिश करती रहती है, जिसमें पता लगता है कि हमारी कंट्री के अंदर जो साइंटिफिक रिसर्च जो है उसका क्या स्टेटस है, यानी किस प्रकार से साइंटिफिक रिसर्च जो है वो हमारी कंट्री के अंदर चल रही है। तो इसकी रिपोर्ट जो है गाइस, इसको प्रिपेयर किया गया है national science and technology management information system के द्वारा, और इसका जो डेटा जो ये मिलता है इसको, जिस डेटा के थ्रू एनालिसिस करके ये अपनी रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत करती है कि हमारी कंट्री में किस प्रकार से रिसर्च एंड डेवलपमेंट के काम चल रहे हैं और किस प्रकार से प्रोग्रेस आगे बढ़ रही है। तो ये पूरा जो डेटा जो सामने आता है ये प्रोवाइड किया जाता है साइंटिफिक एस्टेब्लिशमेंट, यानी कि जो भी साइंटिफिक ऑफिसेस जो सेंटर्स हमारी कंट्री पे अलग-अलग जगह पर हैं, तो वो डेटा जो है वो इकट्ठा इसको देती है national science and technology management information system को, राइट, जो कि डिवीजन है department of science and technology का, ministry of science and technology के अंडर जो हम लोग को देखने को मिलती है। तो इसकी रिपोर्ट में ये चीज पाया गया कि इंडिया का जो प्राइवेट सेक्टर जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे काम करता है वो ज्यादा नंबर्स में महिलाओं को जो है वो एम्प्लॉयमेंट देता है। बट अगर हम लोग गवर्नमेंट की बात करें या गवर्नमेंट फंडेड जो मेजर साइंटिफिक एजेंसीज कंपनीज की बात करें तो वो जो है वो उतने ज्यादा नंबर्स पर महिलाओं को, वुमेन को जो है वो एम्प्लॉयमेंट नहीं देती हैं। और महिला का जो इन्वॉल्वमेंट है ये डॉक्टोरल और प्रोफेशनल कोर्सेज में, स्टेजेस में जो है वो कम ड्रॉप होता हुआ इसलिए भी नजर आ रहा है। उसके पीछे के दो कारण बताए गए, एक तो सोसाइटल प्रेशर, जो सोशल जो प्रेशर इसको हम लोग बोलते हैं, सोसाइटी का जो प्रेशर होता है महिलाओं के ऊपर, फैमिली के ऊपर, राइट, कि वो अपने प्रोफेशनल करियर को जो है वो सेक्रीफाइस कर देती है अपने परिवार के कारण या परिवार की देखभाल के लिए, या फिर एक पैट्रियार्कियल एटीट्यूड जो हम लोग को देखने को मिलता है कि महिला जो है वो कुछ नहीं कर पाएंगी और इस, इस प्रकार का जो थॉट प्रोसेस, जो, जो बेकार गंदी सोच जो इस प्रकार की जो हम लोग को देखने को मिलती है, तो वो इस रिपोर्ट के थ्रू पीछे का कारण बताया जा रहा है। मोटे मोटे तौर पर आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि प्राइवेट सेक्टर में ज्यादा महिलाओं को रिसर्च एंड डेवलपमेंट की फील्ड, फील्ड पर एम्प्लॉयमेंट जो है वो ऑफर की जाती है as compare to government sector, right. तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई और उसके पीछे के दो कारण जो है वो मोटे मोटे तौर पर हमने देख लिया। तो इतना था इस रिपोर्ट के अंदर जिसकी एक जानकारी आपको होनी चाहिए। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिलीज करी है एक National Strategy Financial Education की, जो कि इंप्लीमेंट की जाएगी अगले पांच सालों में।
ये है क्या गाइस? तो यहाँ पर हमारी कंट्री को फाइनेंशियली अवेयर और एम्पावर करने पर फोकस किया जा रहा है, काम किया जा रहा है। क्योंकि देखो आज की डेट में आप जानते हो कि हमारी कंट्री के अंदर लोग उतने फाइनेंशियली अवेयर नहीं है, लोगों को रिस्क के बारे में जो है आइडिया नहीं है, लोग अपने फ्यूचर को जो है वो सिक्योर करके नहीं रखते, इंश्योरेंस नहीं कराते। अगर आप देखोगे दूसरी कंट्री से अगर कंपेयर करोगे, जैसे कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वहां पर आप देखोगे कि हर एक व्यक्ति का इंश्योरेंस होता है, हर एक व्यक्ति खुद से अपना इंश्योरेंस जो है वो कराते हैं। वहां की सरकार भी देती है बट वो खुद से भी अपना इंश्योरेंस जो है वो कराते हैं, क्योंकि उन, वो फाइनेंशियली अवेयर होता है, उनको पता होता है कि आने वाले समय में अगर कोई रिस्क होता है तो वो कैसे चीजों को जो है वो हैंडल करेंगे। बट हमारी कंट्री के अंदर ये नहीं है। हमारी कंट्री के अंदर हम देखते हैं कि अगर एकदम से इंसान जो है वो फाइनेंशियली एकदम से वीक हुआ, डाउन हुआ, तो वो चीजों को संभाल नहीं पाते हैं। तो इसीलिए फाइनेंशियली अवेयरनेस जो है वो हमारी कंट्री के अंदर सभी को जो है वो मिल सके, सभी जो है वो फाइनेंशियली अवेयर हो सके, उसको लेकर एक स्ट्रेटेजी, एक प्लान जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हम लोग को देखने को मिल रहा है। और दूसरा ये national strategy for financial education हम लोग को देखने को मिल रहा है। इससे पहले जो रिलीज हुआ था वो 2013 में हुआ था। ऑब्जेक्टिव क्या है कि लोग जो है वो अपनी लाइफ की अलग अलग स्टेजेस में रिस्क को मैनेज कर सकें, इंश्योरेंस कवर और अपने ओल्ड एज के लिए और रिटायरमेंट के लिए प्लानिंग जो है वो पहले से कर सकें, तो इसकी उनको जानकारी, इसकी अवेयरनेस जो है वो क्रिएट की जाएगी। और ये प्रिपेयर किसके द्वारा किया गया है? National centre for financial education के द्वारा। और इसमें चार फाइनेंशियल सेक्टर रेगुलेटर्स हैं जिनके कंसल्टेशन के साथ इसको प्रिपेयर किया गया, जैसे कि आरबीआई, सेबी, इसके अलावा आईआरडीएआई और pension fund regulatory and development authority, और भी दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं जिनके साथ मिलकर जो है वो इस पर्टिकुलर पूरे स्ट्रेटेजी जो है, प्लान जो है वो उसको बनाया गया है, क्रिएट किया गया है। इसके अंदर क्या क्या प्लान्स हैं? तो कहा जा रहा है कि फाइव सी प्लान्स को अडॉप्ट किया जाएगा। Five C content, capacity, community, communication, collaboration. Five C approach जो है वो सामने रखी गई है और जिसके थ्रू इंडिया को और इंडिया में जितने भी सिटीजन हैं सभी के सभी उनको फाइनेंशियली अवेयर जो है वो किया जाएगा। और फाइनेंशियल लिटरेसी कंटेंट, सबसे पहला कंटेंट की अगर हम लोग बात करें तो फाइनेंशियल लिटरेसी की बात हो रही है। स्कूल के बच्चों में, टीचर्स में, यंग अडल्ट्स में, वुमेन में जो न्यू जो रिक्रूटमेंट होता है जिन लोगों का, जो न्यू रिक्रूटी हम लोग को देखने को मिलते हैं वर्क प्लेस में, एंटरप्रेन्योर्स जो नए होते हैं, सीनियर सिटीजन हो गए, पर्सन विद डिसेबिलिटी हो गए, इलिटरेट पीपल हो गए, तो सभी के लिए कंटेंट जो है वो तैयार किया जाए। और अभी इस पर काम चल रहा है कि उनको फाइनेंशियली अवेयर किया जाए कि कैपेसिटी डेवलपमेंट का, यानी कि एक ऐसी अप्रोच इंटरमीडिएटरीज के थ्रू, जैसे कि ये नेशनल स्ट्रेटेजीज जो है वो बन गई, ये आरबीआई ने फॉरवर्ड करी, अब ये स्ट्रेटेजी जो है वो ग्राउंड लेवल तक लोगों तक कैसे पहुंचेगी, तो उसके लिए अलग अलग सेंटर्स, अलग अलग मध्यस्थ इंटरमीडिएटरीज जो है वो क्रिएट करने की आवश्यकता है, राइट, जिससे कि प्रॉपर तरीके से फाइनेंशियल लिटरेसी जो है वो लोगों तक पहुंचाई जा सके, प्रोवाइड किया जा सके लोगों को। इसके अलावा एक कोड ऑफ कंडक्ट भी जो है वो बनाना है, यानी कि एक प्रॉपर जो guidelines, rules, regulations, code of conduct.
फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइडर्स के लिए कि किस प्रकार से उनको जो है वो फाइनेंशियल लिटरेसी जो है वो रीच करवानी है लोगों तक, तो उसका भी एक proper guidelines, code of conduct जो है वो होना चाहिए। कम्युनिटी लेड अप्रोच, अब यहाँ पर कम्युनिटी को भी इंपावर किया जाए, यानी कि एक कम्युनिटी है, जैसे कि सेल्फ हेल्प ग्रुप में हम लोग को देखने को मिलता है कि वहां पर कम्युनिटी जो है वो उनको सरकार बता देती है कि आपको जो है वो ये ये करना है, और वो कम्युनिटी का फिर काम होता है कि अपने रीजनल एरिया पर जो है वो हर एक इंसान जो है उसको अवेयर करें चीज़ों से। तो वैसी ही चीज़ यहाँ पर फाइनेंशियल लिटरेसी में भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसके अलावा स्पेसिफिक पीरियड, एक साल में, एक साल में ऐसा कोई स्पेसिफिक पीरियड होना चाहिए, जैसे कि एक वीक, पूरे एक वीक में जो है वो वेरियस इनिशिएटिव्स लाए जाएं, वेरियस इवेंट्स वगैरह हो, राइट। फाइनेंशियल लिटरेसी को लेकर फोकस जो है वो फिर फाइनेंशियल लिटरेसी के ऊपर ही करना है। तो ऐसा जैसे कि अलग-अलग वीक होते हैं ना, हम लोग को देखने को मिलता है, ऑब्जर्व किया जाता है एनवायरनमेंट के लिए अलग वीक हम लोग को देखने को मिलता है, तो इस प्रकार से वैसे ही फाइनेंशियल लिटरेसी के लिए भी एक पूरा हफ्ता या कोई पर्टिकुलर समय जो है वो निर्धारित किया जाएगा एक साल में, जहां पर अलग-अलग इवेंट्स होंगे, अलग-अलग इनिशिएटिव्स लाए जाएंगे, राइट, जिससे कि लोग फाइनेंशियल अवेयर हों। इसके अलावा integrate financial education content, financial education content को, यानी कि जो पहला वाला सी था कंटेंट का, जो कंटेंट क्रिएट किया जाएगा जो लिटरेसी पर्पस के लिए, फाइनेंशियल लिटरेसी के लिए, तो इस कंटेंट को हर मतलब फील्ड में जो है वो इन्वॉल्व किया जाए, इंटीग्रेट किया जाए, जैसे कि स्कूल करिकुलम में स्कूल के बच्चों के लिए, राइट, कॉलेजेस के बच्चों के लिए, अलग-अलग कोर्सेज के लिए, जैसे कि बी एड, एम एड प्रोग्राम्स के लिए, और जो वोकेशनल कोर्सेज जो होते हैं उसके अंदर भी जो है वो उसको शामिल किया जाए, राइट। तो यानी कि कहा जा रहा है कि जो भी कंटेंट बनेगा उसको इस प्रकार से तैयार करना है कि वो हर एक जगह पर उसको हम लोग को फिट बैठाना है, जिससे कि हर एक सेक्टर, हर एक क्षेत्र, हर एक, हर एक फील्ड जो है वहां पर फाइनेंशियल लिटरेसी जो है वो पहुंचाई जा सके। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मेंस में भी आप जो है वो इसका उपयोग करेंगे। ये फाइव सी तो डेफिनेटली यूज कीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए five C mains point of view से स्पेशली, ठीक है। तो ये चीज हमने देखी। इसके अलावा मॉनिटरिंग और इवैल्यूएटिंग फ्रेमवर्क, मॉनिटर करना भी जरूरी है। एक बार स्ट्रेटेजी निकल गई, अब निकल के कैसे काम चल रहा है, अगर हम लोग जब तक नहीं देखेंगे तब तक पता नहीं लगेगा ना कि हम लोग वाकई में जो स्ट्रेटेजी, जो अप्रोच जो बनाई हुई है वो वाकई में रिजल्ट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा उसका। वो कब पता लगेगा? जब प्रॉपर उसकी मॉनिटरिंग होगी, समय समय पर एनालिसिस होगा, इवैल्यूएशन होगा उसका, तब जाकर एग्जैक्टली रियल टाइम बेसिस पर चीजें पता लगेगी। तो समय समय पर एक रोबोस्ट, एक पुख्ता हम लोग को मॉनिटरिंग जो फ्रेमवर्क जो है वो तैयार करना पड़ेगा, इवैल्यूएशन फ्रेमवर्क तैयार करना, करना पड़ेगा कि मॉनिटर करें और उसका एनालिसिस करें, और उसमें अगर कुछ लूप होल्स निकल रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम्स निकल रही है, तो उसको सॉर्ट आउट किया जाए जल्द से जल्द, राइट। क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है बेसिकली, और ये आया भी इसीलिए क्योंकि आज का सिनेरियो कोरोना वायरस का, अगर आप इसको रिलेट करो कोरोना वायरस से, तो आपको पूरी चीज क्रिस्टल क्लियर होगी। आज की रेट में एक लॉकडाउन के कारण आज से पहले कभी भी नहीं आपने ना देखा होगा, ना आपके पेरेंट्स ने देखा होगा कि इतने लंबे समय तक लॉकडाउन हुआ है। इंडिया की हिस्ट्री में या वर्ल्ड की हिस्ट्री में भी काफी सारी कंट्रीज में इतने समय तक का शटडाउन नहीं हुआ था, जो कि एक वायरस ने कर दिया।
और इसमें फाइनेंशियल स्थिति लोगों की खराब हो गई। कई बार हम पढ़ चुके हैं कई सारी रिपोर्ट्स में। अब जब फाइनेंशियल स्थिति खराब हुई तब यहाँ पर प्लानिंग चल रही कि हमें अब फ्यूचर देखना पड़ेगा। अब कल को फिर से ऐसे ही कुछ वायरस आ गया, डेडली वायरस, और फिर से चीजें शटडाउन करने की आवश्यकता पड़ गई, या कुछ भी ऐसा हुआ कि बिजनेस ठप हुआ लोगों को एक साथ, और जो आज की रेट में हो रहा है, कल भी हम, हमने चर्चा करी थी कि 5 मिलियन लोगों की जॉब चली गई, 50 लाख लोगों की जॉब चली गई सैलरीड पर्सन्स की, राइट। ये बात करी थी ना हमने, अपन ने कल। वैसे ही कल को फिर से ऐसी स्थिति ना डेवलप हो तो लोग अपने आप को फाइनेंशियल अवेयर कर सके, फाइनेंशियल, अ, अपना जो फाइनेंस है वो मेंटेन कर सके तरीके से, जिससे कि प्रॉब्लम्स में भी जो है वो खड़े हो जाए, मेंटेन कर लें चीजों को, राइट। तो ये, ये वाली अप्रोच को भी आप जो है वो उससे लिंक कर सकते हो, क्योंकि हुआ ही है इसीलिए, क्योंकि ये सब चीजें आ क्यों रही हैं, क्योंकि इतनी सारी प्रॉब्लम्स पास्ट में हुई है, उसको हम लोग को टैकल करना है। और यही चीज आपको सीखनी है सिविल सर्विसेज की जर्नी में कि प्रॉब्लम क्या हुई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन आज क्या देख रहे हैं, आने वाले कल में उसको कैसे और बेहतर करेंगे। ये तीन चीजें बस, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, इससे अगर आप लिंक कर लो तो मजा आ जाएगा आपके आंसर में देख के। आप ये वाला पॉइंट जरूर ऐड करना जो मैंने आपको बताया। अब इसके रिजल्ट क्या होंगे, ये स्ट्रेटेजी प्रॉपर तरीके से सभी जगह फैल जाएगी तो क्या फायदा होगा? उससे फायदा ये होगा, एक क्रेडिट डिसिप्लिन हमारी कंट्री में बनता हुआ नजर आएगा। लोग जो है वो बेजबरन में बिना आवश्यकता के लोग जो है वो लोन्स नहीं लेंगे, राइट। यहाँ पर इंकरेज किया जाएगा लोगों को कि लोग फॉर्मल सोर्सेज के थ्रू ही लोन्स लें। अगर लोन ले रहे हैं तो क्रेडिट लेना है उनको तो फॉर्मल जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो फॉर्मल फाइनेंशियल सिस्टम है, उसी से होकर ही वो लोन जो है वो लें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई भी, जैसे मतलब मोहल्ले में अगर कोई रिच आदमी है, जो ठेकेदार टाइप का आदमी है, तो उसके पास चले गए और बोला कि भैया दे दो यार इतने पैसे, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। बैंक से लो, लोन लेना है बैंक से लो। अगर बाहर से लोगे तो एक तो वो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बहुत हाई होता है, क्योंकि बाहर जो है वो बिना किसी कोलेटरल, बिना किसी गिरवी रखे लोन जो है वो दे दिया जाता है, और फिर बाद में सामने वाले जिसने लोन लिया उसको काफी परेशानियां भी होती है, काफी बार मार धाड़, खून खराबे, बहुत सारी चीजें भी ऐसी हो जाती हैं, राइट। और कई बार तो लोगों का घर वर भी बिक जाता है इनफॉर्मल सोर्सेज के थ्रू लोन लेने के चक्कर में। ये आपने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में पहले पढ़ा भी होगा, इंडिया में पास्ट में यही होता था और अभी भी हो रहा है वैसे तो, बट ये फायदे हो, होंगे इसके, ठीक है। इसके अलावा लोगों की डिजिटल लिटरेसी लोगों में जब हम लोग इनकलकेट करेंगे, डालेंगे लोगों के अंदर डिजिटल लिटरेसी, क्योंकि आज की डेट में लोगों के पास डिजिटल लिटरेसी नहीं है। आजकल इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हो गए हैं डिजिटल ट्रांजैक्शन के, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के, बट फिर भी लोगों को आइडिया नहीं है काफी सारी चीजों के बारे में, और, और काफी सारे लोग जो हैं वो लिटरेसी को लैक करते हैं सिक्योरिटी के मामले में। किसी ने ओटीपी मांगा, ओटीपी दे दिया, किसी ने बोला कि हम आपके बैंक से बात कर रहे हैं और आपके पास अभी ओटीपी आएगा और आपका, आपके अकाउंट जो है वो खतरे में है, और खतरा देने वाला ही खुद बोलता है कि खतरे में, और सामने वाले लोग जो है वो हड़बड़ा के डर जाते हैं। एक बार मेरी मम्मी को कॉल आया था, मम्मी ने मुझे पकड़ाया कि यार बात करना है थोड़ा, ये क्या बोल रहे हैं, तो मैंने बात करी, उस समय फ्री था मैं, 15-20 मिनट तक बात करी। अब क्या बात करी आप समझ गए होगे फिर बाद में। आराम से बात करो अगर फ्री बैठे हो तो, बहुत देर तक बात करो कि एटलीस्ट उस पीरियड में वो किसी और को ना फंसाए, क्योंकि उनको पकड़ाया नहीं, पकड़ा नहीं जा सकता, क्योंकि अपने यहाँ भी इतना स्ट्रॉन्ग सिक्योरिटी सिस्टम नहीं है। आने वाले समय में शायद ऐसा डेवलप हो जाए कि तुरंत जो है वो पुलिस अथॉरिटी उनको पकड़ ले, बट मुश्किल है, काफी ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि इन लोग जो ऑपरेट करते हैं, कई बार कई बार लोग तो इनसे अगर आप बात करोगे बता भी देते हैं कि कहाँ से बात कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, मतलब इतने ज्यादा मतलब उनके अंदर कॉन्फिडेंस होता है कि आपको मैं अपनी लोकेशन बताऊंगा तो भी नहीं आ पाओगे, क्योंकि उनका एक पूरा नेटवर्क है, पूरा सिस्टम जिसपे वो ऑपरेट करते हैं, और महीने के एक एक करोड़ तक कमा लेते हैं यार, एक एक करोड़ तक मिनिमम तो 20-25 लाख रुपए महीने की उनकी इनकम होती है। और कई सारी ऐसी क्लिपिंग्स आई हैं, आपने भी सुना होगा और आपको पता होगा, बट पकड़ा पकड़ नहीं पा रहे हैं हम लोग। और देखो क्या बोलता है, ये बोलते हैं ना कि prevention is better than cure, कि प्रिवेंट हो लो, यानी कि दुर्घटना जो है वो होने से पहले ही, यानी कि कोई बीमार पड़ो उससे पहले ही जो है वो बीमारी ना लगे उसके लिए कुछ कुछ उपाय जो है वो कर लो। तो वैसे ही ये उपाय है डिजिटल लिटरेसी में भी कि कोई ओटीपी मांगे ओटीपी मत दो, कोई बोले कि यार प्लीज मेरी ये एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड कर लीजिए, इससे मेरी कंपनी मुझे जो है वो फायदा देगी। क्योंकि कई सारे लोग ऐसे होते हैं आपको रोड पे मिल जाएंगे बड़ी बड़ी सिटी में कि सर ये नई एप्लीकेशन मैंने डाउनलोड मैंने हमारी कॉलेज ने कंपनी ने बनाई है और अगर आप डाउनलोड कर लोगे तो मुझे थोड़ा सा बस फायदा मिल जाएगा, एक लीड मुझे मिल जाएगी। आप सोचते हो अरे यार बेचारा यार कंपनी वाला यार धूप में घूम रहा है, चलो अब कर लेते हैं। बट जहां ये सोचा वहां ये मान लेना कि वो आपका अकाउंट जो है वो पूरा निपटा देगा, और क्या न जाने क्या क्या पर्सनल अगर कुछ डेटा होगा अगर आपके फोन पे, उसके थ्रू आपको ब्लैकमेल करके और पैसा भी निकलवा सकता है। तो ये बात याद रखना, और यही सब चीजें जो है वो लोगों में बताने के लिए ये पूरी स्ट्रेटेजी जो है वो लाई गई है। तो आगे चल के अगर ऐसा कुछ हो जाएगा तो लोग जो है वो डिजिटली जो है वो अवेयर होंगे और सेफ रहेंगे, सिक्योर रहेंगे, राइट। इसके अलावा लोग अपनी अलग अलग लाइफ की स्टेजेस में अपने रिस्क को मैनेज कर पाएंगे, अपना इंश्योरेंस करा लेंगे, पता होगा कि आगे चल के अगर उनका बिजनेस ना चले या कोई भी प्रॉब्लम आए, जॉब से हट जाए वो, तो एटलीस्ट वो मैनेज कर सकें, एक पर्टिकुलर उनके पास अमाउंट रहे पूरी चीजों को मैनेज करने का, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में एक अंडरस्टैंडिंग, एक जानकारी जो है इसके थ्रू हम लोग को आगे चल के देखने को मिलेगी। और ये National Centre for Financial Education जो है गाइस, ये एक नॉन प्रॉफिट कंपनी हम लोग को देखने को मिलती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा और सेबी के द्वारा, आईआरडीएआई के द्वारा, पीएफआरडीए के द्वारा, जो इसके स्टेक होल्डर्स हैं बेसिकली उनके द्वारा प्रमोट की जाती है। तो इसके बारे में एक जनरल आपको एक आइडिया, जानकारी होनी चाहिए। Trifood Project की बात करें, ट्राई फूड प्रोजेक्ट जो है गाइस ये ट्राइफेड के द्वारा लॉन्च किया गया है। ये महाराष्ट्र के अंदर और छत्तीसगढ़ के अंदर लॉन्च किया गया है। महाराष्ट्र के अंदर रायगढ़ और छत्तीसगढ़ में जग, जगदलपुर है, वहां पर ये लॉन्च हुआ है। ये प्रोजेक्ट की अगर बात करें, इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट किया गया है ट्राइफेड के द्वारा, जिसने इसको लॉन्च किया है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स और साथ ही साथ मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग, ये दोनों मिलकर इस प्रोजेक्ट को जो है वो इंप्लीमेंट कर रही हैं। मेन एम क्या है, मेन उद्देश्य क्या है इस पर्टिकुलर ट्राई फूड प्रोजेक्ट का? तो ट्राइबल्स की इनकम को बेटर करना। कैसे इनकम को बेटर करना? जो ट्राइबल्स जो जो जंगल एरिया में हम लोग को देखने को मिलते हैं, रहते हैं, आवास जो उनका होता है वो जंगल एरिया के पास हम लोग को देखने को मिलता है।
तो वहां पर जितने भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो होते हैं, तो जो वो कलेक्ट करते हैं, इकट्ठा करते हैं, तो उनके माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को फूड प्रोसेसिंग सेंटर तक पहुंचाना। और फोकस ये है कि स्टार्टिंग में दो minor forest produce processing unit जो है वो सेटअप की जाएगी। अब क्या होगा, जो, जो भी ये माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को गैदर करते हैं उसकी फूड प्रोसेसिंग हो जाएगी और फूड प्रोसेसिंग के थ्रू जो है वो, ये, ये तो मैं एग्जांपल के तौर पर ये वाली फोटो मैंने यहाँ पर रखी है फूड प्रोसेसिंग समझाने के लिए, जैसे कि टमाटर से ये टोमेटो सॉस बन गया, तो वैसे ही जो भी इनके पास माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होंगे उसकी फूड प्रोसेसिंग करके, अ, उनके प्रोडक्ट्स जो है उनको मार्केट में बेचा जाएगा, एक्सपोर्ट किया जाएगा, जिससे कि उनको बेटर इनकम जो है वो मिल सकेगी, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में जानकारी आपको ट्राई फूड प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो है वो पता होनी चाहिए। एंड आज के लिए सिर्फ इतने ही टॉपिक्स हैं गाइज। एंड कुछ जनरल स्टडीज के टॉपिक्स मैं आपको एज अ होमवर्क दे रहा हूँ। पहला जो है वो ट्राईफेड है। ट्राईफेड के बारे में पहले पढ़ा चुका हूँ मैं आप लोग को, इसको आप पढ़ लीजिएगा। और दूसरा है कमिटीज के कितने टाइप्स होते हैं, ये लक्ष्मीकांत पॉलिटी की बुक में आपको मिल जाएगा, समिति के प्रकार, ठीक है। तो ये दो टॉपिक्स हैं, इनको आपको पढ़ना है, इनसे रिलेटेड हैंड रिटन नोट्स बनाना है। और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। ये टाइप्स ऑफ कमिटी का ये जो टॉपिक news में क्यों आया था, हालांकि अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है अभी के लिए, बट फिर भी इन जनरल जान लो कि फेसबुक को जो है वो, अ, parliamentary standing committee on information technology ने बुलाया है बातचीत करने के लिए, किस मैटर के लिए, अ, कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का जो मिसयूज हो रहा है और जो अभी यूनाइटेड स्टेट्स का क्लेम हम लोग को देखने को मिला है। अ, तो देखो ये जो है वो एक पॉलिटिशियन की हेट स्पीच को लेकर है और पॉलिटिक्स वाली जो news होती है हमारे लिए अभी काम की, मतलब एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से ये काम की बिल्कुल भी नहीं है एट प्रेजेंट, क्योंकि अभी इस पर और ज़्यादा जो है वो चर्चाएं नहीं हुई है। मे बी शायद दो सितंबर के बाद कुछ चर्चा होगी तो पूरे केस को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट अभी के लिए ये चीज़ जो है वो आपके काम की नहीं है। आपके लिए जो काम की है वो है types of committees. And guys इस लेक्चर की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मिनिमम हंड्रेड रुपीज पर मंथ में आप इसकी पीडीएफ जो है वो परचेज कर सकते हैं, लेक्चर की पूरी पीडीएफ। और पीडीएफ होने से फायदा ये होता है कि आपको डेली बेसिस पर हैंड रिटन नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं होती है, आपके पास रेडी मटेरियल अवेलेबल रहता है रिवीजन पर्पस के लिए। और यहाँ पर पीडीएफ भी जो होती है वो डेली लेक्चर्स जो आप देख रहे हैं उसकी पीडीएफ मिलती है आपको। संडे को Current Affairs का जो टेस्ट आता है उसकी भी पीडीएफ दी जाती है। एक वीकली सिंगल पीडीएफ दी जाती है पूरे हफ्ते के रिवीजन के लिए। तो प्रैक्टिस ये होती है कि आप डेली रिवीजन करो, वीकली रिवीजन करो और मंथली फिर आपका रिवीजन करो। और एक टॉपिक को अगर आप तीन बार रिवाइज कर लोगे तो आपके परमानेंट मेमोरी में वो टॉपिक चला जाएगा। तो इस अप्रोच के साथ जो है वो यहाँ पर तैयारी आपकी करवाई जाती है। और इसके अलावा अगस्त के बाद जैसे ही अगस्त मंथ खत्म होगा, जैसे अभी अगस्त चल रहा है, अगस्त मंथ खत्म होगा, इसके दो दिन के अंदर आपको एक प्रिंटेबल फॉर्मेट की भी मंथली पीडीएफ जो है वो दे दी जाएगी कि आप जिसको प्रिंट करा सकें। सौ पेजेस से कम में भी कम की वो पीडीएफ होगी और उसको प्रिंट करा के आप अपने पास जो है वो रख सकते हैं। वो बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए जो, अ, मतलब जो है, मतलब जो ऑनलाइन जो है वो पढ़ने में जिनको तकलीफ आती है, तो उनके लिए भी ये वाली चीज़ जो है वो शुरू हो गई दस अगस्त दो हज़ार बीस से। तो ये मंथ के एंड में दो दिन बाद जो है वो आपको मिल जाएगी। तो इसका पूरे मंथ का सब्सक्रिप्शन है मात्र सौ रुपए और उसमें ये पूरी फैसिलिटीज आपको दी जाती है, राइट। और इससे रिलेटेड पेमेंट्स वगैरह से रिलेटेड जो भी जानकारी है वो नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगी।
एंड फेसबुक पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, current affairs by Kamlaksh Jha Telegram channel है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल चेक कर लीजिए, सब्सक्राइब किया है कि नहीं, अगर नहीं किया है तो कर लीजिएगा और बेल आइकन पे भी हिट कीजिएगा। अब हम लोग मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.